हाय फ्रेंड्स, हम लोग इस वीडियो में वैसे questions के बारे में डिस्कस करेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो पहला सवाल है आपका, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वुड डिस्पैच। अगला सवाल है, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत कब हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 1988 ईस्वी। अगला सवाल है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग वर्तमान में विश्वविद्यालय विकास आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए 1956। अगला सवाल है, राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब की गई? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 1961। अगला सवाल, भारत में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा किस वर्ष की गई थी? तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी 1986। अगला सवाल, शिक्षा के 10+2+3 के पैटर्न के लिए सर्वप्रथम सुझाव किसने दिया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग। अगला सवाल, शिक्षा के 10+2+3 आकार की सिफारिश किसने की थी? राइट आंसर है ऑप्शन ए कोठारी आयोग। 10+2+3 शिक्षा पद्धति लागू की गई तो किस शिक्षा नीति के अनुसार? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986। अगला सवाल, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड नामक कार्यक्रम कब शुरू किया गया? Right answer option B, print mistake था स्टूडेंट। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1987 से 1988 ईस्वी में। अगला सवाल, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कार्यक्रम का उद्देश्य है, यानी ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कार्यक्रम का क्या उद्देश्य था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मतलब सभी। प्राथमिक विद्यालय में शिक्षा के लिए बुनियादी सुविधा जुटाना, एक शिक्षक वाले विद्यालय में एक और शिक्षक की व्यवस्था करना, सभी स्तर पर गणित व विज्ञान की पढ़ाई का स्तर ऊंचा उठाना। अगला सवाल है, नवोदय विद्यालय में दाखिला किस कक्षा में होता है? राइट आंसर ऑप्शन सी छठी कक्षा में। अगला सवाल है, नवोदय विद्यालय के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नवोदय विद्यालय बहुत ही लोकप्रिय शिक्षण संस्थापन है जिसमें प्रतिवर्ष 30,000 नए छात्रों को प्रवेश दिया जाता है। अगला सवाल, मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना सर्वप्रथम कहाँ हुई? मुक्त विश्वविद्यालय मतलब ओपन यूनिवर्सिटी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी इंग्लैंड। इंग्लैंड एक ऐसा देश है जिसने सबसे पहले ओपन यूनिवर्सिटी की शुरुआत किया। अगला सवाल, मुक्त विश्वविद्यालय यानी ओपन यूनिवर्सिटी की स्थापना का विचार सर्वप्रथम किसने दिया? तो ऑप्शन हो जाएगा डी हेराल्ड विल्सन ने। अगला सवाल, भारत में प्रथम खुला विश्वविद्यालय यानी ओपन यूनिवर्सिटी कहाँ स्थापित हुआ? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नई दिल्ली। अगला सवाल, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? राइट आंसर ऑप्शन बी 1985। अगला सवाल, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नई दिल्ली। अगला सवाल, केंद्रीय अंग्रेजी एवं विदेशी भाषा संस्थान कहाँ है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए हैदराबाद। अगला सवाल, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इज्जत नगर। अगला सवाल है, भारतीय सांख्यिकी संस्थान यानी आईएसओ कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है option B Kolkata. Question number 21, भारतीय खनन विद्यालय यानी इंडियन स्कूल ऑफ माइंस कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी धनबाद, जो झारखंड में है। अगला सवाल है, भारत में सर्वप्रथम आईआईटी की स्थापना कहाँ की गई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी खड़गपुर। आईआईटी खड़गपुर सबसे पुराना आईआईटी कॉलेज है। अगला सवाल है, फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ है? तो इसका right answer option C Kolkata. Fort William Kolkata में है। अगला सवाल, उच्च स्तरीय इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हैदराबाद। अगला सवाल, विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर ने विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। अगला सवाल, जामिया मिलिया इस्लामिया की स्थापना किसने की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा option B doctor Zakir Hussain. अगला सवाल, शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सेडलर आयोग कब नियुक्त किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1957। अगला सवाल है, लॉर्ड मैकाले संबंधित है, यानी लॉर्ड मैकाले किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी अंग्रेजी शिक्षा से।